बात करने वाले C S G versus double D के बीच में होने वाले आज के पहले T N P L T twenty match के बारे में। ये टी एन पी एल यानी कि तमिलनाडु प्रीमियर लीग हमारा काफ़ी ज़्यादा अच्छा चल रहा है। आखिरी के अगर मैंने दस मैच आपको कवर किया तो उसमें सात मैचेस तो कंफर्म विन करा करके दिया हुआ है। एक एक प्लेयर का पूरा पूरा एनालिसिस, कौन किस नंबर पर बल्लेबाजी के लिए आएगा ना, सबसे बड़ी बात कि कौन से आपके लिए रिस्की प्लेयर होंगे जो कि आपको कोई भी लेकर के चलने नहीं वाला, लेकिन उसके दम को आप इस मैच में विन करके दे सकते हो। कौन सी टीम में जीत सकती है, सभी चीज़ों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस आपको एक ही चीज़ का ध्यान देना है, ये जो मैं आपको वीडियो में एक टीम बना के दूंगा, ज़रूरी नहीं है कि फाइनल टीम होगी। लाइनअप आने के बाद जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे। इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपने टेलीग्राम चैनल को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जहाँ पे ज्वाइन होना आपके लिए ज़रूरी भी, आसान भी और एकदम फ्री भी रहने वाला है। आगे आने वाला कोई भी मैच दस ओवर का, बीस ओवर का, जिसमें भी मैं अपने पैसे लगाऊंगा ना, उसकी फाइनल टीम आपको यहीं पे भेज दूंगा। हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन होने के लिए आपको करना कुछ भी नहीं है। आप हमारी जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसी के टाइटल को आप जैसे ही क्लिक करोगे सीधे सीधे आप डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे। सबसे ऊपर आपको लिंक पिन किया हुआ मिल जाएगा। ना मिले तो कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाना, सबसे पहला जो कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको लिंक मिल जाएगा, तो फ्री में ज्वाइन कर लेना। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ कहूँगा कि ये जो मैच होने वाला है ना, सबसे पहले मैं आपको कहूँ कि अगर सी एस जी की टीम ना डबल डी के बॉलर्स को संभाल ली, बॉलर्स को संभाल ली तो समझ जाना कि सीएसजी की बल्लेबाजी काफ़ी स्ट्रांग है। सीएसजी की जो है बल्लेबाजी काफ़ी स्ट्रांग है, वहीं डबल डी की टीम की बॉलिंग काफ़ी स्ट्रांग है। बल्लेबाजी वर्सेस बॉलिंग होने वाला है। जब डबल डी की टीम पहले बॉलिंग कर रही होगी या फिर सेकंड बॉलिंग कर रही होगी, जब इसकी टीम बॉलिंग करेगी और सीएसजी की पहले जब बल्लेबाजी कर रही होगी ना, यही जो वर्सेस होगा यहीं पे मैच आर या पार होगा। या फिर डबल डी की टीम के बॉलर्स काफ़ी ज़्यादा हावी पड़ जाएंगे सीएसजी के बल्लेबाजों के ऊपर, या फिर सीएसजी के बल्लेबाज किसी तरीके से डबल डी के बॉलर्स को पूरी तरीके से पार लगा जाएंगे और वन सेवेंटी करीब का अगर स्कोर कहीं पे गलती से भी बना दिया ना, तो समझ जाना कि डबल डी की टीम मैच जीतने वाली है, तो सॉरी सीएसजी की टीम मैच जीतने वाली है। तो ये चीज़ है कि डबल डी की बॉलिंग काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, वहीं सीएसजी की बल्लेबाजी। अब सीएसजी की बल्लेबाजी किसके दम को स्ट्रांग है? अगर सीएसजी की टीम को जीतना होगा तो कौन से ऐसे बल्लेबाज जो कि आपको रन्स बना करके देंगे? एन जगदीशन जो कि आईपीएल जैसे बड़े मंच के ऊपर खेल रखा है, बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आएगा। इस समय सीएसजी की टीम ओर से कप्तानी कर रहा है, ये वो प्लेयर रह सकते हैं जो कि आपको मिनी जीएल तक का पैसे कमाने में मदद करके दे सकता है। इसके साथ बल्लेबाजी में बी रंजन कॉल आने वाला है जो कि पहले मैच में काफ़ी लंबा खेला हुआ है। उसके अलावा यहाँ से सतीश यादव हो गया। यही तीन वो बल्लेबाज है जिनके दम को मैं आपको कह रहा हूँ कि सीएसजी की टीम काफ़ी स्ट्रांग नजर आ रही है। उसके अलावा बी अपाराजीत हो गया, एच हरीश कुमार हो गया, ये जो पांच प्लेयर्स है ना ये काफ़ी हाई लेवल के। इनमें से सबसे बड़े प्लेयर्स की बात करूँ, मुझे लगता है कि एन जगदीशन और बी अपाराजीत वो प्लेयर है जो कि इस समय सीएसजी की टीम के नंबर वन प्लेयर है। बी अपाराजीत जो कि बल्लेबाजी में भी फोर पे आ जाएगा, बॉलिंग से भी आपको तीन चार ओवर करके दे रहा है। उसके अलावा एच आ, मतलब एस हरीश कुमार जो कि बॉलिंग से तीन से चार ओवर करेगा, बल्लेबाजी में भी आपको रन बना करके दे सकता है। तो ये भी वो प्लेयर है जो कि आपको बीस पच्चीस रन बना करके दे सकता है। उसके अलावा यहाँ से सतीश यादव को आप ही रंजन पॉल, ये इनकी बल्लेबाजी स्तंभ है जो कि इस समय सीएसजी के काफ़ी स्ट्रॉन्ग नजर आ रहे हैं। इनमें से सिर्फ दो ऐसे थोड़े से प्लेयर हैं जो कि काफ़ी बड़े लेवल के, अगर इन दोनों को किसी तरीके से रोक लिया जाए ना तो डबल डी की टीम में जीत जाएगी। ये चीज़ को आपको फोकस करके चलना है। अभी मैं फिलहाल के लिए आपको कहूँगा कि पी रंजन पॉल के ऊपर मैं इतना भरोसा नहीं कर रहा हूँ। वहीं सामने डबल डी के बॉलर्स को मैं क्यों बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कह रहा हूँ, उसमें नाम है वरुण चक्रवर्ती का, उसमें नाम है एस भट्टी का, उसमें नाम है रविचंद्र अश्विन का, उसमें नाम है पी सरावना कुमारा का। ये जो चार बॉलर्स है ना, सबके नाक में दम करके रखे हुए चारों बॉलर्स आपको चार चार ओवर बॉलिंग पूरा करके देंगे। चारों का नाम वन बाय वन एक से बड़ा एक नाम है, जिनमें सबसे बड़ा नाम है रविचंद्र अश्विन का और सबसे ज़्यादा विकेट टेकर बॉलर के तौर पे नाम आपको वरुण चक्रवर्ती का देखने को मिलेगा और सबसे ज़्यादा आपको बॉलिंग से डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए नजर आएगा जिसका नाम पी सरावनन कुमार और एस भट्टी। ये दोनों आपको आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे जो कि फास्ट बॉलर है। तो ये चारों बॉलर्स आपके लिए काफ़ी ज़रूरी रहने वाले हैं इस मैच में। अगर ये चारों बॉलर को किसी तरीके से रोका नहीं गया ना तो डबल डी की टीम मैच आसानी से जीतने वाली है, क्योंकि डबल डी के बल्लेबाज को इतने अच्छे नहीं है। बी इंद्रजीत जो कि बल्लेबाजी में फोर पे आ रहा है इस समय एज विकेट कीपर खेल रहा है। अगर आप इसको एक अकेले प्लेयर को निकाल दो ना, बाबा पाराजीत, बाबा इंद्रजीत को, तो कोई भी इतना बड़ा लेवल का प्लेयर नहीं है। कोई भी इनकी टीम में इतने बड़े लेवल का, चाहे वो शिवम सिंह का नाम हो, चाहे वो एस अरुण का नाम हो, कोई भी इतने बड़े लेवल का बल्लेबाज है नहीं जो कि इनकी टीम का पार लगा पाए। एम माथीवनन जो कि कई बार आपको दो से तीन ओवर बॉलिंग करेगा, एस कुमार एम भी आपको एक दो ओवर बॉलिंग करके दे सकता है। अभी मैं आपको कहूँगा एस अरुण, ये भी आपको एक से दो ओवर बॉलिंग करके आराम से दे सकता है। यहाँ पर इसने दो ओवर बॉलिंग किया, यहाँ पर भी इसने बॉलिंग कर रखा, बल्लेबाजी में भी आपको तीसरे नंबर पे आ जाएगा। तो एस अरुण भी आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रहेगा, शिवम सिंह भी एक अच्छा प्लेयर रहेगा। और उसके अलावा मैं बॉलिंग ऑप्शन एक काम करके चलूँगा कि यहाँ पर मैं एस अरुण को ना लेकर के राहिल शाह को लेकर के चलूँगा। ये आपके लिए टीम बन जाएगी एकदम परफेक्ट टीम। अब इसमें आप एक दो चेंज ये कर सकते हो कि अगर आपका मन है तो एन जगदीशन को ना लेकर के आप किसी दूसरे जैसे कि पी रंजन पॉल को लेकर के चल सकते हो या फिर किसी एक्स्ट्रा बॉलर को लेकर के चल सकते हो। लेकिन बॉलर्स को मैं इसलिए लेकर के नहीं चल रहा हूँ क्योंकि सभी के ओवर कम किए जा रहे हैं, किसी को दो ओवर, किसी को एक ही ओवर, किसी को तीन ही ओवर, ऐसे बॉलिंग दिया जा रहा है, ओवर पूरी तरीके से ऊपर नीचे किए जा रहे हैं। यही रीज़न है कि मैं यहाँ पे रिस्क नहीं ले रहा हूँ। अब मान लो कि आप किसी ऐसे ऐप को खेल रहे हो जहाँ पे आपको तीन बल्लेबाजों को लेकर के चलना मजबूरी होगा ना, वहाँ पे या तो फिर आपको एक काम करना होगा, अगर आपको लग रहा है कि डबल डी की टीम मैच हारने वाली है ना, आपको लग रहा है कि हारने वाली है, तो आप किसी एक को निकाल करके, जैसे कि आप यहाँ से रविचंद्र अश्विन या फिर पी श्रावण कुमार या फिर बी अपाराजीत में से किसी को निकाल करके यहाँ पे लेकर के चल सकते हो एस अरुण को, एस अरुण को। और वहीं अगर आपको लग रहा है कि द इसकी टीम मैच हारने वाली तो जगदीशन को सीधे सीधे निकालना और यहाँ से एस अरुण को लेकर के चल लेना। You Shashidev player अच्छा है लेकिन बल्लेबाजी में काफ़ी नीचे आएगा, मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा मौका मिलेगा, तीस रन ज़्यादा बनाने का कोई मौका नहीं मिलेगा। यही रीज़न है कि अभी मैं उसको लेकर के चलने का नहीं सोच रहा हूँ। क्या वीसी के लिए मैं कैप लेकर के चलने वाला हूँ। यहाँ पे आप देखोगे तीन अच्छे प्लेयर रहेंगे, बाबा अपराजित जो कि बल्लेबाजी बॉलिंग दोनों चीज़ करेगा, रविचंद्र अश्विन और वरुण चक्रवर्ती, ये तीनों प्लेयर मुझे नंबर वन चॉइस रहेंगे एज अ कैप वीसी मुझे लग रहा है। अभी मैं यहाँ से बाबा अपराजित को एज अ कैप और वरुण चक्रवर्ती को एज अ वीसी लेकर के चल रहा हूँ। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है, फाइनल टीम नहीं है। लाइनअप आने के बाद जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो मैं इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपने टेलीग्राम चैनल को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आप हमारे जिस भी वीडियो को देख रहे उसी के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से सबसे ऊपर पिन के आपको लिंक मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूजफुल लगा, एक काम कर लेना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आपके लिए फ्री का लाल बटन, इसके लिए हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।